कल कॉंग्रिस का मैनिफेस्टो ओफिशल मैनिफेस्टो रिलीस हुआ और ये बेहद दुखद दिन है हमारे देश के लिए मैनिफेस्टो के कुछ पॉइंट से हम आपको अफगत कराते हैं सबसे पहले कि काश्मीर के बॉर्डर से आर्मी निकाल दी जाए मतलब इन्फिल्ट्रेशन बे रोक टोक होगा फिर काश्मीर में आर्मी की स्ट्रेंद को कम कर दिये जाए काश्मीर का अपना एक प्रामिस्टर होगा मतलब इस देश के अंदर दो प्रामिस्टर होगे एक हिंदुस्तान का प्राइमिस्टर होगा, एक काश्मीर का प्राइमिस्टर होगा, आर्टिकल 370 को कभी नहीं हटाया जाएगा, और जो ड्रेकोनियन 35A है उसको भी वैसा के वैसा रखा जाएगा, और कोई राम मंदिर एउध्या में नहीं बनेगा, ऐसा लगता है कि जैसे किसी पाकिस्तानी पार्टी का मनिफेस्टो, because this is what exactly the enemy country desired, compromising the status of Hindus to create wedge in their hearts, demoralizing the Indian army, alienating and accepting Kashmir as a state within a state, is this the leading party Congress's election manifesto? 5. Please don't holiday on long weekend for the nation's sake and for a better future for our people, please be out for the voting day as a true nationalist, choose the right button holding your secure future, think right, vote right, use your right, nota is invisible, it doesn't even exist. 5. Please don't do that. झाल झाल